Hello everyone, this is Jyoti Singh, Assistant Professor Botany, MLV Government College Bhilwara. MARCHANTIA में रिप्रोडक्शन का जो हमारा सीरीज़ चल रहा है उसमें आज हम स्टडी करेंगे स्पोरोफाइट का डेवलपमेंट किस प्रकार होता है मार्केंशिया में। ये जो डायग्राम आपको नज़र आ रहा है इसमें दिखाया गया है successive stages in the development of sporophyte. पिछले वीडियो लेक्चर में हमने स्टडी किया था कि फर्टिलाइजेशन के पश्चात जाइगोट का निर्माण होता है। फिर ये जाइगोट तुरंत ही अपने चारों ओर एक सेलुलोज की वॉल बनाता है, एक लेयर बनाता है और उसके बाद हम इसको बोलते हैं ऊस्पोर या निषिक्तांड। निषिक्तांड या ऊस्पोर ये बीजाणुद्भिद प्रवस्था की प्रथम कोशिका है, यानी कि बीजाणुद्भिद में यानी कि जो स्पोरोफाइट है, जो डिप्लॉयड अवस्था है, उसका ये पहला स्टेज है। इसमें विभाजन होते हैं, इसमें वृद्धि होती है, ग्रोथ होती है, माइटोसिस होता है, समसूत्री विभाजन होता है ग्रोथ के लिए जो ज़रूरी है, और उसके पश्चात स्पोरोगोनियम का निर्माण होता है। अब निषेचन के होने के बाद क्या होता है कि स्त्रीधानी के चारों ओर जो युग्मकोद्भिद का उत्तक है, जो गैमेटोफिटिक टिश्यूज़ हैं, वो सक्रिय हो जाते हैं और उनमें अनेक परिवर्तन होते हैं। जैसे कि स्त्रीधानी धर के जो वृंत है उसकी लंबाई बढ़ती है और पात्र और जो डिस्क है, जो मैंने बताया कि स्त्रीधानी धर के ऊपर जो डिस्क होती है उसकी केंद्रीय भाग की वृद्धि बहुत तेज़ी से होती है, जिसके फलस्वरूप स्त्रीधानियों का प्रतिलोमन हो जाता है और स्त्रीधानी पेंडुलस या निलंबी अवस्था में आ जाती हैं। स्त्रीधानी पंक्ति के दोनों ओर परिलिंगधानी या पेरिकीटियम बनता है और इसके साथ ही स्त्रीधानी अंडधा कोशिकाएं परिणत व अपनत विभाजन द्वारा गोपक का निर्माण करती हैं। पेरिक्लिनल व एंटीक्लिनल डिविजन्स दोनों होते हैं और एक संरक्षात्मक आवरण बनता है जिसको हम कहते हैं कैलिप्ट्रा या गोपक, और ये गोपक स्पोरोगोनियम को ढके रहता है, कवर करे रहता है। पेरिगाइनियम की कोशिकाएं भी इसके साथ ही बनती हैं और ये भी गोपक को कवर करके रखती हैं। तो एक जो बीजाणुद्भिद है वो तीन प्रोटेक्टिव लेयर्स के द्वारा घिरा हुआ रहता है, जिसमें सबसे अंदर की ओर आती है गोपक कैलिप्ट्रा, फिर आता है पेरिगाइनियम परिस्त्रीधानी और फिर आता है पेरिकीटियम परिलिंगधानी। तो बीजाणुद्भिद तीन आवरणों में घिरा हुआ है, गोपक, परिस्त्रीधानी, परिलिंगधानी, कैलिप्ट्रा, पेरिगाइनियम, पेरिकीटियम।
अब जो निषिक्तांड है उसका प्रथम विभाजन, जैसा कि आपको चित्र में नजर आ रहा है कि जाइगोट दिखाया है ए में और बी में उसमें दो कोशिकाएँ दिखाई हैं। तो पहला विभाजन कैसा दिख रहा है? अनुप्रस्थ भित्ति द्वारा है। पहला विभाजन कैसा है? ट्रांसवर्स डिवीजन है और इसके फलस्वरूप दो कोशिकाएँ बन रही हैं, epibasal cell and hypobasal cell, जैसा चित्र में आपको दिख रहा है। तो एपीबेसल सेल को हिंदी में हम बोलते हैं अध्याधर कोशिका और हाइपोबेसल सेल को हम बोलते हैं अधराधर कोशिका, यानी कि आधार की ओर जो है। तो बाहर की ओर एपीबेसल है, अंदर की ओर हाइपोबेसल है। एपीबेसल अध्याधर और हाइपोबेसल अधराधर कोशिका। इसके पश्चात जो विभाजन होते हैं उनमें जाति के आधार पर भिन्नता पाई जाती है। किसी किसी जाति में द्वितीय विभाजन उद्रग होता है, वर्टिकल होता है और चार कोशिकाएँ का एक क्वाड्रेंट बन जाता है। फिर क्वाड्रेंट के बाद इसमें एक और विभाजन होता है और बन जाता है ऑक्टेंट, यानी कि अष्टांश। दो कोश, एक कोशिका थी जायगोट की या ऊस्पोर की कह लीजिए आप। ऊस्पोर के बाद एक विभाजन हुआ ट्रांसवर्स, बन गई दो कोशिका, एपीबेसल हाइपोबेसल, ठीक है। अब ये दो में फिर एक वर्टिकल डिवीजन होता है और बन जाती हैं चार कोशिकाएँ, जैसा चित्र में सी में नजर आ रहा है, और ये कहलाता है क्वाड्रेंट। इसमें फिर और विभाजन होते हैं और क्वाड्रेंट से बनता है ऑक्टेंट, यानी कि अष्टांश। और अष्टांश का जो आधारी भाग है उससे बनता है फुट और सीटा, और जो अष्टांश का अध्याधरी भाग है, जो बाहर की ओर वाला भाग है, उससे बनता है कैप्सूल। तो आप ये देखिए कि ये जो ऑक्टेंट है इसमें अंदर की ओर की कोशिकाएँ बनाती हैं फुट और सीटा, और बाहर की ओर की एपीबेसल सेल वाली कोशिकाएँ बनाती हैं कैप्सूल। अब आप ये देखिए कि जो फुट के क्षेत्र की कोशिकाएँ उनमें अनियमित विभाजन होते हैं। अनियमित विभाजन होने से क्या बनता है, एक पैरेन्काइमेटस कोशिकाओं का समूह बन जाता है और ये आगे चलकर एक एंकर के समान, एक लंगर के समान आकृति वाला फुट बनता है। और सीटा के क्षेत्र की कोशिकाएँ भी अनियमित विभाजनों द्वारा एक सी कोशिकाएँ बनाती हैं और उद्रक पंक्तियों में व्यवस्थित रहती हैं। उद्रक मतलब वर्टिकल, इरेक्ट, और इस प्रकार एक छोटे सीटा का निर्माण होता है।
और जैसे जैसे बीजाणुद्भिद परिवर्तित होता है आगे या मैच्योर होता है, ग्रो करता है, बीजाणुद्भिद में बीजाणु बन जाते हैं, तब सीटा की कोशिकाओं में विभाजन और दीर्घण के कारण सीटा लंबाई में वृद्धि करता है। अब आया कैप्सूल का हिस्सा। तो कैप्सूल के क्षेत्र की कोशिकाओं में विभाजन से एक कोशिका समूह बनता है और जिसमें परिणतिक विभाजन के बाद एक स्तर का बन जाता है एम्फीथीशियम, जिसको इंग्लिश सॉरी हिंदी में हम बोलते हैं बहिस्थीसियम, एम्फीथीशियम, जिसको हिंदी में बोला गया बहिस्थीसियम। और भीतर की कोशिकाओं का समूह कहलाता है अंतःस्थीसियम। अंतः मतलब अंदर, अंतःस्थीसियम या एंडोथीशियम। एक बार दोबारा सुन लीजिए, कैप्सूल के क्षेत्र की कोशिकाएँ परिणतिक विभाजन के बाद एक स्तरीय, सिंगल लेयर्ड, एक स्तरीय एम्फीथीशियम का निर्माण करती हैं और अंदर का कोशिका समूह कहलाता है एंडोथीशियम, जिनके हिंदी में नाम क्रमशः हैं बहिस्थीसियम और अंतःस्थीसियम, एम्फीथीशियम, एंडोथीशियम। एंडो अंदर, एम्फी बाहर। अब क्या होता है कि इसमें एक स्तरीय कैप्सूल भित्ति का निर्माण किससे हो रहा है? बहिस्थीसियम। एम्फीथीशियम बनाता है जैकेट और अंदर का जो एंडोथीशियम है उसकी कोशिकाएँ आर्केस्पोरियम की तरह कार्य करती हैं। आर्केस्पोरियम हिंदी में इसको हम बोलते हैं प्रप्रसूतक। एंडोथीशियम की सभी कोशिकाएँ आर्केस्पोरियम या प्रप्रसूतक की तरह कार्य करती हैं। इसमें बारंबार विभाजन होते हैं और एक स्पोरोजीनस टिश्यू का निर्माण होता है। एंडोथीशियम की कोशिकाएँ आर्केस्पोरियम की तरह काम कर रही हैं और बारंबार विभाजन होकर स्पोरोजीनस टिश्यू बना रही हैं। ठीक है, और इस स्पोरोजीनस की कोशिकाएँ जो हैं, स्पोरोजीनस टिश्यू, स्पोरोजीनस ये बीजाणुजन उत्तक जो है, इसकी लगभग आधी कोशिकाएँ बनाती हैं बीजाणु मातृ कोशिका, यानी कि स्पोर मदर सेल, और बाकी की कोशिकाएँ बनाती हैं इलेटर मदर सेल, यानी कि इलेटर मातृ कोशिका। तो इलेटर मातृ कोशिकाएँ कैसी होती हैं? बंद होती हैं, स्टेराइल होती हैं। और बीजाणु मातृ कोशिकाएँ कैसी हैं? फर्टाइल हैं, फलद हैं, जिनसे बीजाणु बनेंगे आगे। अब ये बंध कोशिकाएँ लंबी बेलनकार और कैसी हो जाती हैं? स्पिंडल शेप्ड। ये आगे के चित्र में आप देखिए, ठीक है, ये स्पिंडल शेप आपको नजर आ रहा है इलेटर। ठीक है, इस इलेटर, ये जो आपकी इलेटर मात्र कोशिकाएं थी ये दीर्घित हो गई, लंबाई में उन्होंने वृद्धि कर ली और बना लिया कॉइल्ड स्पिंडल शेप्ड इलेटर। तो इलेटर कैसा है? डिप्लॉयड है, क्योंकि इलेटर मात्र कोशिकाओं में मियोसिस नहीं हुआ और इलेटर मात्र कोशिकाओं ने डायरेक्ट ही इलेटर का निर्माण कर लिया। उधर जो स्पोर मदर सेल्स हैं या बीजाणु मात्र कोशिकाएं हैं, उनमें क्या होता है? उनकी कोशिकाओं में मियोसिस होता है। तो बीजाणु मात्र कोशिकाएं मियोसिस के पश्चात बीजाणु बनाती हैं। एक स्पोर मदर सेल से चार स्पोर्स बनते हैं। ठीक है, तो ये स्पोर्स कैसे हो गए? हैप्लॉइड हो गए, अगुणित हो गए। और ये जो इलेटर की कोशिकाएं हैं ये डिप्लॉयड हैं, ये लंबी बेलन के आकार की हैं, तुर्करूपी हैं और इलेटर आर्द्रताग्राही होते हैं, यानी कि हाइग्रोस्कोपिक होते हैं और कुंडलन गति करते हुए ये बीजाणुओं के प्रकीर्णन में मदद करते हैं। बीजाणुओं का प्रकीर्णन यानी कि स्पोर्स के डिस्पर्जल में ये हेल्प करते हैं बाय their hygroscopic movement, कि नमी को अवशोषित करके ये आकार में फूल जाते हैं। वातावरण में नमी की कमी हुई तो ये सिकुड़ जाते हैं। तो ये जो मूवमेंट होता है, फैलना सिकुड़ना फैलना सिकुड़ना, ये कहलाता है आर्द्रताग्राही मूवमेंट। और इस मूवमेंट की वजह से ये स्पोर्स के मास पर एक दबाव या प्रेशर बनाते हैं, जिससे कि स्पोर मास लूज पड़ता है और स्पोर्स का प्रकीर्णन होता है। ये आपको मैंने यहाँ पर ये चित्र में दिखाया है इलेटर, इलेटर के साथ स्पोर्स हैं। अब आप थोड़ा सा स्पोरोफाइट का ये चित्र देखिए। इसमें अंदर की ओर है फुट, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं पाद, फिर आ रहा है सीटा, सीटा को हम बोलते हैं संपुटिका वृंत, और गोल जो हिस्सा दिख रहा है ये पूरा, ये है कैप्सूल, या हिंदी में हम इसको बोलते हैं संपुटिका। कैप्सूल के चारों ओर एक स्टेराइल लेयर है जो कि कहला रही है जैकेट, ठीक है। और उसके बाद जो है कैलिप्ट्रा या गोपक की एक कवरिंग है, और गोपक की कवरिंग के बाद आ रही है परिस्त्रीधानी या पेरिगाइनियम की लेयर। तो इस तरह से ये जो कैप्सूल है इतने सारे आवरणों में घिरा हुआ है। तो मार्केंशिया का फुट, मार्केंशिया का सॉरी ये स्पोरोफाइट तीन भागों में विभाजित है, फुट, सीटा एंड कैप्सूल।
कैप्सूल के अंदर क्या चीज़ भरे हुए हैं? बीजाणु और बहुत सारे इलेटर। ये इलेटर बीजाणु के प्रकीर्णन में मदद करते हैं। फुट का क्या कार्य होता है? फुट का कार्य होता है कि थैलस की जो गैमेटोफिटिक टिश्यूज़ हैं उनसे जल और खनिज लवण का अवशोषण करना और इसको उससे अटैच करके रखता है गैमेटोफिटिक टिश्यू से। सीटा का क्या कार्य है? सीटा फुट से जल और खनिज लवण जो अवशोषित हुए हैं उनको कैप्सूल तक पहुंचाता है, क्योंकि कैप्सूल में स्पोर मदर सेल्स हैं और वहाँ पर डिवीजन होना है, ये सेल डिवीजन होना है, तो उनको न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है ग्रोथ के लिए, वृद्धि के लिए। तो अवशोषित जल और खनिज लवण कैप्सूल तक सीटा के माध्यम से पहुँच रहे हैं। कैप्सूल के अंदर क्या-क्या है? बीजाणु और इलेटर। इलेटर का कार्य है बीजाणु के प्रकीर्णन में मदद करना, और बीजाणु बाद में जब ये यहाँ से जैकेट में ओपनिंग बनती है उसके बाद ये बीजाणु बाहर लिबरेट करके बनाते हैं, बाहर लिबरेट करके बीजाणु अंकुरण करते हैं और अंकुरण के पश्चात नया गैमेटोफिटिक थैलस बनाते हैं। और इसके आगे का पार्ट हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। थैंक्स।